अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी पिटारा ने बोली कि ये रात को तीन बजे वीडियो बना रही है, वही टाइम पे वीडियो बना रही है जिस टाइम पे ये आप लोगों से कनेक्ट हुई थी, मतलब अपने supportaro से, अपने supportaro से कनेक्ट हुई थी। इसके हस्बैंड ने शादी किया था रात को तीन बजे। अब ये बताओ कि क्या इसने घड़ी दिखाई है कि रात के तीन बज रहे हैं? क्या ऐसी कोई जगह पे बैठी हुई है कि लग रहा हो कि रात के तीन बज रहे? अगर इसके पीछे वाले पर्दे पे आप लोग ध्यान दो तो वहाँ से ऐसा लग रहा है ना कि उजाला आ रहा है। तो रात के तीन बजे का तो भाई, और आप लोग ये देखो कि कितनी ड्रामेबाज औरत है, लिपस्टिक लगा के मेकअप करके, पीछे का बैकग्राउंड अच्छा दिखना चाहिए, फ्लावर वगैरह वो मतलब वो पेड़ का जो पॉट है वो रख के, पीछे का बैकग्राउंड एकदम सही करके तब जाके ये सिंपैथी लेने के लिए बैठी है रात को तीन बजे। तो पिटारा रात को तीन बजे ही क्यों तुझे टाइम मिला? तू दिन में भी तो वीडियो बना सकती थी, दिन में भी तो लाइवें लगी हुई थी। मतलब कि तुझे सिर्फ और सिर्फ सिंपैथी जतानी है तीन बजे का बोल के, फिर ये बोल सकती है ना तू कि रात को तीन बजे ही आप लोग भी मुझे मिले थे, रात को तीन बजे मैंने वीडियो डाली थी। और पिटारा तू कितनी मक्कार है, तुझे क्या लगता है कि तू बोलेंगी रात को तीन बजे मैंने वीडियो डाली तो हम मान जाएंगे कि हाँ तूने तीन बजे डाली। जो औरत रात को दस बजे रोज़ा खोलती है और बोलती है कि हम लोग रोज़ा खोल रहे हैं, जो औरत रात को साढ़े आठ बजे रोज़ा खोलती है और बोलती है हम लोग रोज़ा खोल रहे हैं, पीछे घड़ी में साफ नज़र आता है कभी दस बज रहे होते हैं, कभी साढ़े सात, तो कभी साढ़े आठ, कोई भी टाइम हो रहा होता है, तो बोलती है हम रोज़ा खोल रहे हैं, तो तुझे क्या लगता है ये तीन बजे वाली बात हम मान जाएंगे? मतलब इतनी सिंपैथी, देखो इसका दिमाग कितना चलता है, छोटी छोटी बात के ऊपर ये सिंपैथी लेती है कि मतलब लोग ये बातें करेंगे कि भाई देखो बेचारा को कितना टेंशन हो गया, बेचारी को नींद नहीं आ रही थी, इसके लिए रात के तीन बजे बैठ के ये वीडियो बनाई है। सोचो इसको कितना जुल्म कर रहे हैं इसके सपोर्टर, लकदी लानत है पिटारा तेरे ऊपर, तो एक नंबर की मक्कार और झूठी औरत है। तो भाई जो लोग ये सोच के इसको सिंपैथी दे रहे हैं ना कि देखो इतना टेंशन में थी कि रात को तीन बजे वीडियो बनाई, तो सिंपैथी देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये रात को तीन बजे वीडियो नहीं बना रही है, ये झूठ बोल रही है। जो औरत बैकग्राउंड को, मेकअप को इतना ध्यान में रख सकती है तो सोचो वो कितनी दुखी होंगी ना। तो पिटारा बेवकूफ़ बनाना बंद कर दो। अच्छा, जब पिटारा को बोला जाता है ना कि तू दूसरों के नाम से व्यूज़ खाती है, कभी कौसर के, कभी सलमा के, कभी हस्बैंड के, कभी अम्मा के, कभी बच्चों के, ये सब कार्ड खेल खेल के, कभी अल्लाह के, है ना, अल्लाह कार्ड भी खेलती है, इस्लाम कार्ड भी खेलती है कभी कभार, तो ये सारे कार्ड खेल के तू व्यूज़ खाती है, तो इसको बहुत गुस्सा आता है। ये बोलती है नहीं मैंने अपनी मेहनत से चैनल को ग्रो की हूँ, मैं यहाँ तक के अपनी मेहनत से आई हूँ। तो पिटारा यहीं से पता चलता है तुझे, और अगर सलमा को कंपेयर किया जाए तो सलमा एक मुद्दा लेके आई थी, सलमा ने जो दिन से मुद्दा ख़त्म की है आज तक के वो बंदी ने डायरेक्ट इनडायरेक्ट वो मुद्दे के ऊपर बात ही नहीं की। इसको बोलते हैं कि।
असल मुद्दा, असल जो आ, बात थी ना, जो सच्चाई थी, वो सलमा लेके आई थी। जो लोग कंटेंट के लिए करते हैं ना, जैसे तू हर छः महीने में तू याद दिलाती है कि मेरे हस्बैंड ने दूसरी शादी की है, मेरे हस्बैंड ने दूसरी शादी की है, और दूसरी शादी तेरे हस्बैंड ने करके तेरे पे कितना जुल्म किए। अब तो वो तेरे सपोर्टर भी अपने मुंह से बता रहे हैं। बाकी इसने ये बोली कि मैं ये बातें इसके लिए बता रही हूँ कि मेरे हस्बैंड ने शादी की है, मैं इसके लिए बता रही हूँ ताकि है ना जिसको जुड़ना है मेरे साथ में रहे, नहीं रहना है नहीं रहे। मतलब कि तू वापस से उनको बुला रही है, अपने supportaro को आवाज़ दे रही है कि मेरी दुख भरी दास्तान मैं आप लोगों को फिर से सुना रही हूँ, तो आप लोगों को अगर मेरे साथ में वापस आना है तो आ जाओ, नहीं आना है तो कोई बात नहीं। मतलब पिटारा इतनी कमज़ोर, हम्म, इनडायरेक्ट बुला रही है वापस। खैर जो भी गैरतमंद होगा ना वो तेरे पास में फिर से कभी भी नहीं जाएगा। जो लालची होगा, जो पैसे का भूखा होगा, जो चैनल का भूखा होगा ना, वो तेरे तलवे ज़रूर चाटेगा। बाकी आप लोगों को पता ही है कि ये जो बोल रही है ना कि मैं ये सब इसके लिए लास्ट बार पूरी बात बता रही हूँ, तो पिटारा तू लास्ट बार लास्ट बार करके कितनी बार ये कहानी बता चुकी है कि मेरे हस्बैंड ने सौतन लाया, ये किया वो किया, जबकि सच्चाई सभी को पता है। जब हम चीख चीख के सच्चाई बता रहे थे तो लोगों को यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन अब है ना आंखों से लोग देख रहे हैं कि कौसर वहाँ पे बच्चा लेके एकदम अकेली बैठी हुई है, घोंचू तेरे पास है, यहाँ तलक के रात में भी वो तेरे ही पास रुकता है, तेरे ही घर में सोता है। तो ये कौसर के नाम से तो तू सिंपत्ति मत ले, शर्म कर, डूब के मर जा। अच्छा, दो बात के ऊपर थोड़ा सी ना गहराई से जाके बात करेंगे कि इसके पास में यही ऑप्शन था कि ये घर के काम करती या जॉब करती, तो आप लोग खुद बताओ क्या दुनिया में औरतें जॉब नहीं कर रही है? जो औरतें कुछ भी नहीं सीखी हुई है, जो बिल्कुल भी पढ़ी लिखी नहीं है, और दुनिया को भी छोड़ दो, इसके खुद के घर के औरतें क्या काम करती रही है, इसकी माँ क्या काम की है, इसकी माँ भी तो घर के काम की है ना। हाँ, इसकी जो बहन है रुबीना वो भी घर के काम की है, जो शाहरुख की माँ है वो भी घर के काम की है। मतलब कि इसके ख़ानदान में खुद लोगों ने घर के काम किए हैं, इनके आदमियों ने ड्राइविंग की हुई है। और दुनिया में बहुत सारी औरतें हैं, ये तो फिर भी चलो झूठ बोल के लोगों को गालियाँ खिलवा के, ख़ानदान के कपड़े फाड़ के करोड़ों रुपए इसने कमाए हैं। लेकिन अगर दुनिया में आप लोग देखोगे ना तो औरतें हैं ना सुबह में जल्दी उठती है, टिफ़िन बनाती है, बच्चों को तैयार करना, स्कूल में छोड़ के फिर वहाँ से अपनी जॉब पे जाना, घर के काम वगैरह करके फिर वहाँ से आना, जॉब पे से पूरा दिन जॉब पे रहना, फिर वहाँ से आना, फिर घर में खाना वाना बनाना, कपड़े बर्तन ये सारा कुछ करना, फिर बच्चों की पढ़ाई के ऊपर ध्यान देना, सोते सोते रात को उनको दो बज जाते हैं, फिर सुबह में पाँच बजे उठ जाना। इस तरह की उनकी रूटीन होती है और सारे रिश्तों को और इज्जत को वो औरतें लेके चल रही है। अगर उसके सामने आप लोग इसको कंपेयर करोगे, किस चीज़ का दुख था भाई, हाँ किस चीज़ का दुख था? इसने खुद बताई थी कि अच्छे खासे लाखों रुपए लगा के इसने मेकअप का कोर्स की थी। अगर इसमें इतनी ज़्यादा तकलीफ़ में इसकी ज़िंदगी गुजर रही थी तो लाखों रुपए कैसे लगाई इसने मेकअप के कोर्स में?
कम से कम इसके पास में टैलेंट तो था कि ये पार्लर का कर रख, कर सकती थी, लेकिन इसने है ना ये टैलेंट को भी नहीं अपनाई थी, इसने गलत रास्ता अपनाई थी पैसा कमाने के लिए। और ये ऐसा नहीं है कि इसके घर की ज़रूरतें पूरी कर रही थी, नहीं, ये अय्याशियाँ अपनी पूरी कर रही थी। ये शुरू से ही अय्याश औरत है। तो पिटारा इस नाम, इस चीज़ के ऊपर तो तू सिंपैथी मत ले कि तुझे घर का काम करना पड़ता या कोई जॉब करनी पड़ती, तो बहुत बड़ी बात नहीं है, लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें सिंपैथी लेने वाली कोई बात नहीं है। पहले थे लोग जो तुझे इस चीज़ के ऊपर नहीं समझ पाते थे जब हम आवाज़ उठाते थे, लेकिन अब है ना लोगों की आंखें खुल गई है कि तू कितनी झूठी और मक्कार औरत है। दूसरी बात इसने जो बोली है कि ख़ानदान वाले रोकते थे, सब बातें करने के लिए थे, आ, मतलब कि मदद करने वाला कोई भी नहीं था। तो आप लोग खुद इससे पूछो कि इसने किसी की कितनी मदद की। हाँ, जब फातिमा की शादी थी तो इसने उसको क्या दी गिफ्ट में? अपना पुराना फर्नीचर फर्नीचर उठा के दी। तो दूसरों के ऊपर ये इस तरह से बात कर रही है, तो इसके पास में तो करोड़ों रुपए है, इसके जितना अमीर तो कोई भी नहीं है इसके ख़ानदान में। तो ये दूसरों से कैसे उम्मीद लगाती थी कि वो लोग इसको हेल्प करें? क्या उनके बीवी बच्चे नहीं थे? क्या उनकी फैमिली नहीं थी? जब सब जने अपनी अपनी फैमिली संभाल रहे थे तो ये क्यों ये उम्मीद लगाई थी और इस चीज़ के ऊपर क्यों सिंपैथी ले रही है कि मुझे कोई देने वाला नहीं था, सब जने सिर्फ बातें करने वाले थे। अब अगर इसके पास में करोड़ों रुपए है तो क्या ये ख़ानदान वालों को दे रही है? ये किसी की मदद कर रही है? ये किसी की हेल्प कर रही है? क्योंकि उन लोग तो तेरी तरह आके रोना धोना करके करोड़ों रुपए नहीं कमा रहे हैं, उन लोग तो मेहनत कर रहे हैं, कुछ लाख रुपया कमा रहे हैं। तो अब तू दिखा ना वो करके, तू दिखा, बोल के हाँ देखो मैं जैसे तुम लोगों की हेल्प कर रही हूँ ना, वैसे तुम लोगों ने मेरी हेल्प नहीं की थी। यहाँ तक कि ये तो इतनी गिरी हुई है, जो इसका भाई है नदीम, उसके बच्चे की हालत आप लोगों ने देखे होंगे। जब ये वो बच्चे के लिए हेल्प नहीं कर सकती है तो ये दूसरे के ऊपर कैसे उंगली उठा सकती है कि किसी ने भी मेरी हेल्प नहीं किया। किस लिए हेल्प करते? तेरी अय्याशियों के लिए कि तुझे दिन रात होटल का खाना खाना है, ब्रांडेड कपड़े चाहिए, महंगे महंगे फाउंडेशन चाहिए, एसी चाहिए, फ्रिज चाहिए, वॉशिंग मशीन चाहिए, गाड़ियों में घूमने के लिए चाहिए, आए दिन तुझे कश्मीर जाने के लिए चाहिए, दुबई घूमने के लिए चाहिए, ये सब चीज़ों के लिए तुझे हेल्प करते। भूखी तो नहीं मर रही थी ना, बल्कि वो टाइम पे भी ना उनसे ज़्यादा अय्याशी में ज़िंदगी तू गुजार रही थी। तो इस चीज़ के ऊपर पिटारा तो सिंपैथी नहीं ले सकती है, ठीक है। दुनिया में कोई भी फैमिली ऐसी नहीं है जो कोई किसी को हेल्प करता होगा, क्योंकि सबकी अपनी अपनी फैमिली है, सब अपनी अपनी फैमिली के जिम्मेदार होते हैं, उनको अपने फ़र्ज निभाने होते हैं। तो तू कैसे ये बात बोल सकती है कि कोई भी हमें देने वाला नहीं था? क्यों तू मर रही थी जो तुझे लोग देते आके भिखारन?
सिंपैथी लेने बैठ जाती है कुछ भी बकवास करके। बाकी मुझे एक चीज़ के ऊपर बहुत हंसी आई, जो औरत ने पूरा चैनल इधर, इधर तलक के जो लाई है वो झूठ फरेब धोखे के ऊपर लेके आई है। वो औरत बोल रही है कि मैं रबे-, रमेडी में ना अपनी ऑडियंस को ना धोखा नहीं देना चाहती थी। जो सबसे बड़ी धोखेबाज है वो बोल रही है मैं अपनी ऑडियंस को धोखा नहीं देती थी, इसके लिए ना मैं अच्छे से पढ़ती थी, अपने ऊपर अप्लाई करके ना तो फिर बताती थी। चल झूठी। अच्छा, इस बात के ऊपर ये सिंपैथी ले रही है कि गोचू ने बोला कि चलो मैंने निकाह तो कर लिया हूँ, तो अब मैं दो जोड़े में ना सादगी से कौसर को लेके आ जाऊंगा। और फिर जब मैंने देखी कि लोग नवे नवे कपड़े खरीद रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं जैसे पहली शादी हो, तो फिर मैं अंदर अंदर से बहुत टूट गई। लेकिन मैं अपने बच्चों के सामने स्ट्रांग बनी रही, स्ट्रांग वुमेन पिटारा यासीन। तो ये जो, अ, पहले सिंपैथी ली थी इस चीज़ के ऊपर ये बातें बोल के, तो वो टाइम पे तो ऑडियंस को इसके ख़ानदान का पता ही नहीं था कि हर किसी की दो दो तीन तीन चार चार शादी हुई है। जिस तरह से ये जता रही है कि कौसर ने इसका घर ख़राब कर दी थी, कौसर ने इसके घर में डाका डाली थी, तो पिटारा तेरी माँ ने भी तो धोखे घर में डाका डाली है ना, तेरी माँ ने डाका नहीं डाली, तो कौसर के ऊपर कैसे ब्लेम कर सकती है, हैं? तेरी बहन रुबीना डाका नहीं डाली उसने, तेरी बहन की जो बेटी है नैना उसने डाका नहीं डाली, हाँ दीदी की जो दो दो तीन तीन वाइफें है उन लोगों ने किसी के घर में भी डाका नहीं डाले। तो तेरे खानदान में तो सभी की दो दो तीन तीन शादी हुई है भाई, तुम्हारे घर में तो रिवाज है, जब मर्जी लव हो जाता है, जब मर्जी शादियां कर लेते हैं, अगर के हस्बैंड ना छोड़े तो उनको टपका भी दिया जाता है। तो तू किस चीज़ की सिंपैथी ले रही थी? कौन सी बड़ी बात हो गई कि अगर तेरे हस्बैंड ने दो शादी कर लिया? बाकी शादी की रियलिटी तो सभी को पता है कि तुझे एजाज के साथ जाना था ना, इसके लिए तूने कौसर की शादी करवाई थी, जो कि कौसर के बाप का बयान आज भी हमारे पास में पड़ा हुआ है, जिसमें वो बोल रहा है कि पिटारा खुद आई थी रिश्ता लेके, वो खुद आके डील करके गई है रिश्ते की, सारा कुछ तूने खुद तय की थी। आज वो चैट भी हमारे पास में पड़ी है जिसमें तू खुशी खुशी एजाज को बता रही है कि हो गई शादी। तो सिंपैथी किस चीज़ की भाई? तुझे एजाज के साथ जाना था, इसके लिए तूने कौसर की शादी करवाई थी। अब लोग ये सवाल करते थे ना कि इसका क्या फ़ायदा कौसर की शादी करवा के, तो भाई बच्चों से जान भी तो छुड़ाना था ना। कौसर की शादी करवाएंगी तभी तो कौसर आके बच्चे संभालती ना। बाकी कौसर ने इसको कितनी तकलीफ दी है वो दो सालों में लोगों ने देख ली है कि कितना गोंचू इसका है और कितना कौसर का है, कौसर के साथ क्या जुलूम हो रहा है, इसके साथ क्या जुलूम हो रहा है, कौन अय्याशियों की ज़िंदगी जी रहा है, कौन तड़प तड़प के ज़िंदगी जी रहा है, वो ऑडियंस को अब पता चल गया है। मुझे नहीं लगता है कि इतना डिटेल में जाके बताने की ज़रूरत है। बाकी ये दो शादी के हिसाब से पिटारा जो लोग तेरे खिलाफ हुए थे ना, इसीलिए हुए थे जब इस्लाम में जायज़ है और तूने खुद ने करवाई है। तूने यहाँ तक के भी बोली थी कि हाँ मुझसे साइन लिए लेकिन फ्रॉड तरीके से लिए। जो औरत सोचो कि हर एक चीज़ अपनी गोंचू के पास में रखने के लिए देती है, ठीक है। यहाँ तलक के इसका पासपोर्ट हो गया या इसका जो भी आइडेंटिटी कार्ड है वो हो गया, इसकी ज्वेलरी हो गई, तिजोरी की चाबी, बैंक की बुक वगैरह हर एक चीज़ गोंचू के पास है, ठीक है। तो आप लोगों को क्या लगता है? और ये अपने मुंह से ये सारी बातें बताती है कि हर एक चीज़ गोंचू के पास है, ठीक है। गोंचू खुद भी बताता है कि हर एक चीज़ पिटारा की मेरे पास होती है। तो इसने जो पहले एकदम शुरू में झूठ बोली थी ना कि गोंचू ने धोखे से साइन लिया है, वो बात इसकी इन लोगों ने खुद ही झूठा साबित कर दिया। अगर गोंचू इसके साथ में फ्रॉड किया होता ना तो आज ये इतना भरोसा ना करती गोंचू के ऊपर। जो औरत डसे जाएंगी, अगर आदमी ने उसको फ्रॉड करके साइन ले लिया है तो फिर वो औरत अपनी हर एक चीज़ वो आदमी के पास में देंगी रखने। तो यहाँ से साबित होता है कि पिटारा ने झूठ बोली थी कि फ्रॉड तरीके से साइन लिया गया था। बिल्कुल भी नहीं फ्रॉड तरीके से लिया गया था। अगर इसके साथ में ऐसा कुछ होता तो ये गोंचू के ऊपर इतना विश्वास नहीं करती। अब ये सब बातों से तो आप लोग भी एग्री करोगे मेरी। तो यहाँ पे तो इसकी ये वाली बात झूठी निकल ही गई थी। दूसरी बात कि इसने शादी खुद करवाई थी क्योंकि इसको एजाज के साथ में जाना था, और यहाँ पे आके इस तरह से दूसरी शादी दूसरी शादी बोल के सिंपैथी लेना, ये सोच रही है कि जो इसने शुरू से जो अपनी बुक में सारी स्क्रिप्टें लिखी थी ना, तो इसने जाके है ना पहला पेज आज खु-, खुद ही वापस से खुल के रखी है कि मैं फिर से ना पहले पेज से ना सिंपैथी लेना शुरू करूं। तो पिटारा अब वो मुमकिन नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ऑडियंस को अच्छे से पता है कि तेरे साथ में कोई जुल्म नहीं हुआ था। और अगर तेरी नहीं चलती ना तो गोंचू आज है ना तुझे छोड़ के जैसे डीडी दल्ला छमिया के साथ में दीवाना हुआ पड़ा है ना, वैसे गोंचू है ना कौसर का दीवाना हुआ पड़ा रहता, ना कि तेरा। कहीं से भी नहीं लगता है कि कौसर उसकी वाइफ है, कौसर के साथ में वो सिंसेर है या वो बच्चे को प्यार करता है। हमें तो लगा था कि बच्चा हो जाएगा तो फिर दिखेगा कि कौसर को प्यार करता है, वो बच्चे को प्यार करता है, लेकिन नहीं भाई, अभी भी बच्चा होने के बावजूद भी वो पिटारा के साथ में ही चिपका रहता है। तो किस चीज़ की सिंपैथी, किस चीज़ के लिए, कौन सी आ, तेरे पे जो पहाड़ टूट पड़ा जो तू आ गई है वापस से वही बात को दोहराने, तो थोड़ी सी ना शर्म कर। और रही बात के लोग बहुत ज़्यादा धूमधाम से तैयारी कर रहे थे, तो पिटारा हमें अच्छे से पता है कि जो कौसर को कपड़े पहनाए गए थे वो नैना के थे, ठीक है, नैना के कपड़े थे, सारी कोई चीज़ें तू खुद जाके गोंचू के साथ में शॉपिंग कर रही थी, वीडियो बना बना के शॉपिंग कर रही थी। तेरी जेठानी ने क्या शॉपिंग की थी? बस एक वो लहंगा जो कि तूने दिखाई नहीं थी शॉपिंग करते हुए, वो लहंगे की क्यों नहीं दिखाई थी? क्योंकि लहंगे की शॉपिंग हुई नहीं थी। जब लहंगा उधारी में लिया गया था तो उसकी शॉपिंग तो दिखाई नहीं सकती थी, तो तूने उसका कंटेंट बना दी कि ये जेठानी ने खरीद के लाई है। तो चल एक काम कर, कौसर को बोल के किसी दिन वो लहंगा पहने, आज या कल में वो लहंगा पहना कौसर को, कराची जाने से पहले पहले वो लहंगा पहना कौसर को, तो हम लोग मान जाएंगे कि वो लहंगा कौसर का ही था। क्यों दूसरी बार वो पहनते हुए नज़र नहीं आई? नैना तो कितनी बार पहनते हुए नज़र आई है उसकी शादी का लहंगा, लेकिन कौसर तो दूसरी बार लहंगा पहनते हुए नज़र ही नहीं आई। तो तू कितना दिमाग लगा के लोगों को बेवकूफ़ बनाई है ना, वो हमें सारा कुछ पता है, ठीक है। तो कोई शॉपिंग वगैरह तेरी जेठानियों ने नहीं किए थे, किसी ने नहीं किया था। जब तूने देखी कि इस चीज़ से ना मुझे सिंपैथी मिल रही है, तो तूने फटाफट है ना नैना का लहंगा ले ली, कुछ चीज़ें तूने खुद जाके शॉपिंग करी, दिखाती रही ऑडियंस को ताकि तुझे सिंपैथी मिलती रहे। फिर तू खुद गई है उसको स्टेशन तक के छोड़ के आई है। उसके बाद में वो शादी छोड़ के इसको वीडियो कॉल पे सारा कुछ दिखाने में लगा हुआ था। ये सब चीज़ों से समझ में नहीं आता कि कंटेंट बन रहा था सिंपैथी के लिए, चैनल ग्रो हो रहा था, डॉलर आ रहे थे। फिर भी ये इतनी झूठी औरत है, स्किन केयर में ही इसके पचास ला पचास हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके थे, लेकिन इसने बहुत टाइम के बाद में जाके वीडियो बनाई, अल्हम्दुलिल्लाह पेमेंट आ गई है। झूठी मक्कार, हज़ार हो जाते हैं ना उसके बाद में सौ डॉलर बनने के बाद पेमेंट आ जाती है, लेकिन इसके तो पता नहीं लाखों हो गए थे ना, तब इसने जाके बताई है कि पेमेंट आ गई। तूने तो हर जगह हर कदम पे अपने supportaro को, अपने सब्सक्राइबरों को धोखा दिए। इतनी बड़ी तू धोखेबाज औरत है। कि इसके चैनल की सुपरस्टार हीरोइन, इसके चैनल की आन बान शान और जान कौसर है, आप सभी को पता है। कौसर का नाम ये नहीं लेती है तो इसका चैनल कैसे चल सकता है। अभी देखो बात क्या चल रही थी इसके supportaro की और इसकी जो भी हुआ है, बात ये चल रही है, लेकिन ये क्या घसीट के लेकर आई, कौसर की शादी को घसीट के लेकर आई, ससुराल वालों की बुराई घसीट के लेकर आई। जो चीज़ से ये यहाँ पे यहाँ तक पहुँची है ना, उनको गंदा कर कर के, जहाँ से इसको सिंपैथी मिली थी अपने ख़ानदान वालों को गंदा करके, वही चीज़ इसने लेकर आई, क्योंकि इसको पता है ना कि इसको वहीं से सिंपैथी मिली थी, वही कार्ड इसने फिर से खेलने की कोशिश की। लेकिन भाई अब ऑडियंस बहुत समझदार हो गई है, ऑडियंस ने अपनी आंखों से देख लिया है, कानों से सुन लिया है, सारी सच्चाई उनके सामने अल्लाह पाक ने लेके आ गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम सच्चे साबित हुए हैं। जो बातें हमने तेरी एक एक पॉइंट रखे हैं ना, वही सारी बातें तेरे सपोर्टर अब रिपीट कर रहे हैं। तो पिटारा तेरा जो सिंपैथी वाला जो ड्रामा था ना, वो अब नहीं चलेगा, ठीक है। कुछ लोग हैं अभी भी तेरे साथ में, लेकिन चैनल वाले नहीं, जो सब्सक्राइबर होते हैं, जो जानते ही नहीं है, हर एक की लाइवें नहीं सुनते हैं, तो उसमें से कुछ लोग अभी भी है तेरे साथ में। बाकी जो लोग तुझे दिल तोड़ के प्यार करते थे, अपने गले फाड़ रहे थे, बदुआएं ले रहे थे, गालियां सुन रहे थे, गालियां दे रहे थे, उन लोगों की आंखें खुल चुकी है। और यहाँ पे तू अपने आप को सही और उन सब को गलत नहीं बता सकती है। एक बंदा गलत हो सकता है, दो बंदा गलत हो सकता है, लेकिन हर एक बंदा गलत नहीं हो सकता पिटारा।
समझ आई? जब जो पेड़ होता है ना उसके ऊपर एक फल गल ख़राब हो सकता है, दो फल ख़राब हो सकता है, तीन फल ख़राब हो सकता है, तो जड़ी ख़राब है पेड़ की, है ना, पेड़ ही ख़राब है वो, तो इसके लिए तो फल ख़राब लग रहे ना। तो ये बात है यहाँ पे। तो पिटारा सिंपैथी लेना बंद कर, बेशरम। कौसर के नाम से चैनल चलते हैं तेरे, कौसर के नाम से, सलमा के नाम से व्यूज़ आते हैं, हमें अच्छे से पता है। लेकिन तेरे अंदर अगर दम है ना तो अपने नाम से चैनल चला के दिखा, अपने टैलेंट से चैनल चला के दिखा। खुद ही बोल रही है जब मैं बहुत मेहनत करती थी ना, मैं बहुत मेहनत करके ना मैंने पचास हज़ार किए थे। वही तो बात है ना पिटारा, पचास हज़ार तेरी मेहनत के थे, बाकी सब कौसर जो है ना स्टार उसके नाम के। लख दी लानत है तेरे ऊपर, लोगों को गंदा करके अय्याशी वाली ज़िंदगी जी रही है, थू है तेरी ज़िंदगी के ऊपर। और आप लोगों को ये भी बता दूं, जिस तरह से ये औरत ने अपने supportaro को डिसऑन की है ना, बहुत जल्दी ना अगर के इसको गोंचू चाहिए ना तो बहुत जल्दी ना ये कौसर को भी अपनी ज़िंदगी से निकालेंगी, मतलब कि ये गोंचू की ज़िंदगी से निकालेंगी। हाँ, अगर इसको ये वो आदमी के साथ में जाना है ना तो फिर ये गोंचू को छोड़ेंगी। ये दो में से एक करने वाली है, या तो कौसर को ज़िंदगी से निकालेंगी या तो फिर गोंचू को ये खुद छोड़ के ना किसी और की ज़िंदगी में ये तीसरी या दूसरी वाइफ बनने वाली है। बहुत जल्दी ये कंटेंट भी ये लाने वाली है। इसके लिए ये सारी सिंपैथी ले रही है, सारा कुछ कर रही है और ये सारा कुछ ड्रामा, जैसे कि मैंने तो बहुत पहले ही आप लोगों को बता दी थी कि आने वाले दिनों में बहुत गंदा गंदा कंटेंट लाने वाली है पिटारा, तो देख लो उसकी शुरुआत हो गई है। अब ये कब वो बुढ़े के साथ में भागती है, कब क्या करती है, वो तो वक्त बताएगा, लेकिन करेंगी ज़रूर कुछ ना कुछ। कौसर का और गोंचू का इसकी लाइफ में बहुत बड़ा कुछ होने वाला है। तो चलो इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ, आगे का पार्ट भी ज़रूर देखना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।